हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल AVPS CLASSES में। जी हां, आप सभी को शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे सभी स्टूडेंट्स के लिए महाखुशखबरी सामने निकल के आ रही है। जी हां, आप सभी के लिए महाखुशखबरी, जैसा कि आप सभी ने थंबनेल को ऑलरेडी रीड कर लिया होगा कि महाखुशखबरी शिक्षक भर्ती की तैयारी करने वाले सभी स्टूडेंट्स के लिए आई बहुत बड़ी खबर। जी हाँ, आप सभी की जो शिक्षक भर्ती है वो आ चुकी है। आप सभी को हम इस वीडियो में पूरा डिटेल के साथ बताएंगे आपका योग्यता क्या होगी, उसमें आपके ऑनलाइन आवेदन कब से कब तक लिए जाएंगे, आयु सीमा क्या रहने वाली है आपकी, शैक्षणिक योग्यता क्या रहेगी, आप सभी को सैलरी कितनी रहेगी, डिटेल के साथ हम आपको इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। आप लोग पूरी वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, कहीं से भी वीडियो को स्किप करेंगे तो आपसे आधी अधूरी जानकारी मिलेगी, तो इसलिए आप लोग पूरी वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। हम कोशिश करेंगे कि छोटी सी वीडियो में आपको हम सब कुछ इस भर्ती के बारे में बता सकें। तो अगर आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। इसी तरह से शिक्षक भर्ती या यूपी टेट सी टेट से रिलेटेड कोई भी न्यूज होती है तो सबसे पहले आपको इस चैनल के माध्यम से दी जाती है, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। और पल पल की अपडेट के लिए अगर आप शिक्षक भर्ती की पल पल की अपडेट जानना चाहते हैं तो आप टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन करना बिल्कुल ना भूलिएगा। आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया गया है, आप उस लिंक को टच करके डायरेक्ट आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं। तो चलिए हम आपको दिखाते हैं कि ऐसी कौन सी न्यूज़ है। तो जैसा कि आप सभी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, प्रशिक्षित स्नातक शिक्षकों के 12,000 पदों पर भर्तियां, करें आवेदन। उत्तर प्रदेश के सहायता प्राप्त अशासकीय माध्यमिक विद्यालयों में प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक के 12,603 रिक्त पदों पर नोटिफिकेशन जारी कर ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किया गया है। तो यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन भी आ गया है, आपको ऑनलाइन आवेदन करना है। 12,603 पदों पर आपका जो नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। तो जो योग्य व इच्छुक अभ्यर्थी हैं वो बोर्ड की आधिकारिक वेबसाइट पे जाकर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। इसके अतिरिक्त अन्य किसी भी माध्यम से प्रेषित आवेदन स्वीकार नहीं किए जाएंगे। आपको बता दें कि आवेदन की अंतिम तिथि जो है वो 11 अप्रैल 2021 है। तो यहाँ पे आप सभी के लिए बहुत अच्छी खबर है। महत्वपूर्ण तारीखें क्या होने वाली हैं आपके एग्जाम को लेकर। ऑनलाइन आवेदन आपकी जो शुरू होगी 16 मार्च 2021 से शुरू हो चुकी है और ऑनलाइन आवेदन करने की जो अंतिम तिथि होगी वो आपकी होगी 11 अप्रैल 2021, ठीक है। और जो आवेदन शुल्क जमा करने की अंतिम तिथि होने वाली है वो 13 अप्रैल 2021 होने वाली है। तो ये रही आप सभी के लिए बहुत ही अच्छी खबर। अब हम बात कर लेते हैं कि पुरुष वर्ग और महिला वर्ग में कितनी सीटें आई हैं। तो प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक के 12,603 रिक्त पदों पर भर्तियां निकली हुई हैं, ये कुल पदों की संख्या है। और जो प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक बालक वर्ग है उसमें 11,195 है और जो बालिका वर्ग के लिए निकाला गया है वो 1,408। शैक्षणिक योग्यता आपकी ये रहने वाली है कि इन पदों पर आवेदन करने वाले अभ्यर्थियों के पास बीएड या अन्य समकक्ष डिग्री होना जरूरी है। आयु सीमा क्या होने वाली है? आवेदन करने वाले अभ्यर्थियों की आयु 1 जुलाई 2021 को न्यूनतम 21 वर्ष की होनी चाहिए।
और आपकी जो चयन प्रक्रिया होगी उस पर बात कर लें तो आवेदन करने वाले उम्मीदवारों का चयन लिखित परीक्षा के आधार पर किया जाएगा। परीक्षा में मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पूछे जाएंगे। वहीं आप लोगों को बता दें कि आपके आवेदन शुल्क कितने लिए जा रहे हैं तो सामान्य वर्ग, अन्य पिछड़ा वर्ग के अभ्यर्थियों के लिए सात सौ पचास रुपये हैं और जो आर्थिक रूप से कमजोर उम्मीदवार हैं, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति के अभ्यर्थियों को क्रमशः चार सौ पचास रुपये और दो सौ पचास रुपये देने पड़ेंगे। और सैलरी की बात कर लें तो भर्ती होने वाले अभ्यर्थियों को चौवालीस हज़ार नौ सौ से लेकर एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ रुपये प्रति माह वेतन मिलेगा। मतलब आपकी चौवालीस हज़ार नौ सौ रुपये से आपकी स्टार्टिंग रहेगी, एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ रुपये आपको प्रति माह वेतन दिया जाएगा। तो बहुत अच्छी वैकेंसी आप लोगों के सामने निकल के आ रही है। आप लोग अपनी तैयारी शुरू कर दीजिए और आप लोग आवेदन कर सकते हैं। आपका ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो है वो जारी हो चुका है, आपकी मार्च से ही हो रही है और ग्यारह अप्रैल को आपकी लास्ट डेट है आवेदन की। तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में जितने भी योग्य अभ्यर्थी हैं सभी लोग आवेदन कीजिए। आप सभी के लिए बहुत ही अच्छी खबर है। इसी तरह की खबर जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके रखिए। अगर आपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने सभी फ्रेंड के साथ वीडियो को शेयर कर दीजिए जो शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हैं, ताकि उनको भी ये न्यूज़ पता चल सके। आप लोगों ने वीडियो को देखा, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।